एवरीवन, मेरा नाम है Shipra Tiwari. Welcome back to your favourite channel Magnet Brains. यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। तो बच्चों, आज की कहानी जो मुझे है सुनानी वो है एक revision, which is the revision of leaf. बहुत सारे बच्चों का ये कंसर्न था, बहुत सारे बच्चे ये पूछ रहे थे कि मैं NCERT बूटी अब क्यों नहीं बनाती हूँ। बेटा, अगर आप मेरे लेक्चर्स को रेगुलरली लगाते होंगे तो आपको ये समझ में अभी तक आ गया होगा कि हम NCERT की एक एक चीज़ को कवर करते हैं। और जो लोग भी मेरे लेक्चर लगा रहे हैं उन्हें ये चीज़ पता है कि जब मैं मेन लेक्चर ले रही हूँ उसके बीच में ही मैं NCERT पढ़ा देती हूँ सब्सिक्वेंटली। जैसे लीफ पढ़ाया तो वहीं पर मैंने पढ़ा दिया, वेनेशन पढ़ाया तो वहीं पर पढ़ा दिया। पर अगर आप चाहते हैं कि NCERT बूटी मैं वापस से पढ़ाऊँ तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस ये रहता है कि एफर्ट दो बार लगाना पड़ता है, पर let it be, अगर आप चाहते हैं तो मैं इसको वापस से बनाने लगूंगी। NCERT बूटी आज मैं आपको पढ़ा रही हूँ लीफ की। लास्ट क्लास में मैंने आपको लीफ के बारे में अच्छे से पढ़ा दिया था। बहुत सारे लोगों ने इस लेक्चर को देखा और समझा और ये जाना कि जो morphology वाला चैप्टर है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लीफ के बाद जितने भी हिस्से अब हम शुरू कर रहे हैं morphology के, वो अपने आप में ही एक पूरी बड़ी कहानी होगी और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। पर आज मैं आपको NCERT बूटी पिला रही हूँ किसकी, लीफ की। देखिए, आज आपको ये बात, जैसे बहुत सारे बच्चों को, मेरे प्यारे बच्चों को ये चीज़ क्लियर भी है कि मैं हर कुछ कवर करती हूँ और हर कहानी आपको अच्छे से समझ में आ भी जाती है और हर एक एक NCERT के कोने से लेकर हर चीज़ हम पढ़ लेते हैं। पर जिनको ये लगता है कि सिर्फ NCERT पढ़कर ये सिर्फ अगर आप ऐसे स्क्रीनशॉट देखकर आपको सेटिस्फेक्शन मिलता है तो ठीक है बच्चों, पर आपको मेरे ऊपर विश्वास रखना चाहिए कि मैं NCERT की कुछ भी चीज़ नहीं छोड़ती हूँ। और अगर मुझे लगता है कि किसी लेक्चर में कोई चीज़ स्किप हुई है तो बहुत सारे लेक्चर्स आपने देखा होगा कि प्लेलिस्ट में वो प्राइवेट हैं, तो मुझे ऐसा लगा कि उसमें कुछ पार्ट बाकी है तो मैं उसको रीशूट करूंगी, ठीक है। और जिनको बच्चे को लग रहा है आर्की बैक्टीरिया पार्ट वन का है, ब्लड क्लॉटिंग का पार्ट वन का है, तो मैं बनाऊंगी, टेंशन मत लो, ठीक है। So let's start with the leaf. Last class में मेरे प्यारे बच्चों हम लोगों ने पढ़ा कि लीफ एक फ्लैटेंड स्ट्रक्चर है जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है फोटोसिंथेसिस के लिए, ठीक है। अगर आपके पौधों में लीफ ना हो तो आई थिंक फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकता। पर कई बार ऐसा होता है कि पौधों की कुछ पत्तियां फोटोसिंथेसिस करने के अलावा किसी और काम को करने के लिए मॉडिफाई हो जाती हैं और इस कहानी को हम मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले लीफ क्या है? लीफ स्टेम के नोड से जुड़ा हुआ वो स्ट्रक्चर है जो कि फोटोसिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। ये बात आपको क्लियर हो गई। देन आपको मैंने ये पढ़ाया था कि स्टेम में we have दो प्रकार की बर्ड्स, एक होती है एपिकल बर्ड, ठीक है, और एक होती है लीफ और स्टेम के बीच में एक्सिलरी बर्ड, ठीक है। तो ये क्या पढ़ाया था मैंने आपको, एक होती है एक्सिलरी बर्ड बच्चों और एक होती है एपिकल बर्ड, ठीक है। एक होती है एक्सिलरी बर्ड और एक होती है एपिकल बर्ड। एपिकल बर्ड से बनती है हमारी लीफ। आई बात समझ में? तो एपिकल बर्ड से बनती है हमारी लीफ और एक्सिलरी बर्ड से हमारे बनते हैं ब्रांच और फ्लावर। ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो एपिकल बर्ड की जब कोशिकाएं, जब सेल डिवाइड होती हैं तो वो नीचे लीफ बना बना के ऐसे छोड़ती जाती हैं। समझ में आई बात? जैसे ऊपर ऊपर एपिकल बर्ड बढ़ता जाएगा, नीचे नीचे पत्तियां छूटती जाएंगी। तो अगर आप स्टेम का संरचना देखें, स्टेम की स्ट्रक्चर देखें, तो हमेशा जो ओल्डर लीफ होती हैं वो नीचे की ओर होती हैं और जो नई वाली पत्तियां होती हैं वो ऊपर की ओर होती हैं। इस प्रकार के डेवलपमेंट को हम एक्रोपीटल डेवलपमेंट कहते हैं बच्चों। समझ में आ गई बात? ठीक है, जिसमें ओल्डर नीचे और न्यूअर वन होता है, ठीक है। सो आइए आपके NCERT से थोड़ी और बात कर लेते हैं। लीफ एक फ्लैट स्ट्रक्चर होता है जो कि स्टेम के ऊपर बॉर्न होता है, ठीक है। कहाँ से डेवलप होता है? नोड से डेवलप होता है। अगर आपको याद होगा तो स्टेम में ये पार्ट होते हैं नोड और इन दोनों के बीच की जगह होती है इंटरनोड। आई बात समझ में? ये भी मैंने आपको पढ़ा दिया है। तो इन नोड से लीफ का डेवलपमेंट होता है, ठीक है। और लीफ और स्टेम के बीच में बर्ड होती है जिसे हम एक्सिलरी बर्ड कहते हैं और इस पोर्शन को हम लीफ एक्साइल कहते हैं जहां पर एक्सिलरी बर्ड डेवलप हो रही है, ठीक है। नाउ लीफ किससे डेवलप होते हैं? देखिए एपिकल मेरिस्टम से। एपिकल मेरिस्टम मतलब एपिकल बर्ड से। यहाँ पर मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती हैं जो डिवाइड होती रहती हैं और ये जो अनडिफरेंशिएटेड आपको लीफ दिख रही है, अभी ये लीफ बनी नहीं है, पर जैसे जैसे एपिकल मेरिस्टम ऊपर बढ़ता जाएगा ये अनडिफरेंशिएटेड लीव्स लीव्स के फॉर्म में नीचे छूटती जाएंगी, ठीक है। और किस मैनर में अरेंज रहती है? एक्रोपीटल मैनर में। अभी तक आपको क्या समझ में आया? अभी तक मेरे लाल आपको ये समझ में, मैं सिर्फ ये लेक्चर इसलिए लेके आई हूँ ताकि मैं आपके मन में ये विश्वास जगा सकूं कि जो भी मैं आपको पढ़ा रही हूं वो आपकी बुक से ही है और जो चीज़ें बुक से नहीं हैं और मुझे लगता है कि ये एग्जाम में आ सकती हैं और इम्पॉर्टेंट हैं तो वो मैं अलग से भी आपको पढ़ाऊंगी। तो यही चीज़ें मैंने आपको पढ़ाई थी। अगर आप मेरा लीफ का लेक्चर लगाएंगे तो यही चीज़ें मैंने आपको बताई थी। They are most important vegetative organ for photosynthesis. Why leaf is called as vegetative organ? ये लाइन छूटी थी मुझसे। Why leaf is called as vegetative uh, organ? Leaf को हम वेजिटेटिव ऑर्गन इसलिए कहते हैं क्योंकि इसको बनाने के लिए हमें किसी भी प्रकार के रिप्रोडक्शन की जरूरत नहीं होती, ये अपने आप बनती जाती है, ठीक है।
A typical leaf consist of three main part, ठीक है। अब मैं ये सारी चीजें क्लियर, इंट्रोडक्टरी पार्ट मेरे बच्चों को क्लियर हो गया है। एक लीफ में तीन मेन पार्ट होते हैं, ये भी मैंने आपको पढ़ाया था, leaf base, petiole, lamina. Lamina को हम लोग, अ, लीफ ब्लेड भी कहते हैं, ठीक है। तो अगर मैं एक लीफ का डायग्राम बनाऊं, ठीक है, अगर मैं एक लीफ का डायग्राम बनाऊं तो मुझे क्या समझ में आता है, जो ये है इसका पेटियोल, जो लीफ की डंडी होती है उसको कहते हैं पेटियोल बच्चों, ठीक है। ये है आपका लेमिना, जो लीफ का मेन पोर्शन होता है उसको कहते हैं लेमिना, ठीक है, या इसी को लीफ ब्लेड भी कह सकते हैं। और पेटियोल स्टेम के जिस हिस्से से जुड़ा रहता है बच्चों, पेटियोल स्टेम के जिस हिस्से से जुड़ा रहता है, इस हिस्से को हम कहते हैं लीफ बेस, ठीक है। अब मैंने आपको पढ़ाया था कि लीफ बेस में कई बार बहुत से मॉडिफिकेशन हो जाते हैं, जैसे कि कई बार लीफ बेस फूल जाता है, जिसे आप कहते हैं पल्विनस, ठीक है, पल्वाइनस बहुत सारे लोग कहते हैं। कभी-कभी लीफ बेस के चारों तरफ शीथ बन जाती है, जिसे लीफ शीथ कहते हैं, जैसे एग्जांपल शुगर केन का मैंने आपको बताया था, ठीक है। ये हो गया शुगर केन नहीं, मेज, ओके। तो ये कहानी क्लियर हो गई। लीफ के पार्ट क्या होते हैं। अगर आप NCERT का डायग्राम देखें तो this is the leaf blade और लेमिना, लीफ बेस जहां से पेटियोल जुड़ा हुआ है। अब आप क्या देख रहे हैं कि पेटियोल, पेटियोल और स्टेम के बीच में एक एक्सिलरी बड होती है, ठीक है, और जिस डंडी से लीफ जुड़ी हुई है it is called as petiole, ठीक है। अब कई बार क्या होता है कि जैसे सपोज that कि लीफ है ऐसी, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ ऐसा एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है, ठीक है, this is the leaf like structure. इस लीफ लाइक स्ट्रक्चर को हम मेरे लाल क्या कहते हैं, this is called as stipule. ये क्या कहलाता है मेरे प्यारे बच्चों, स्टिप्यूल कहलाता है। अब स्टिप्यूल कई बार हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, डिपेंड करता है, ठीक है, ओके। तो ये क्लियर हो गया सबको, ये डायग्राम। लेमिना हो गया, स्टिप्यूल जो कि लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, कहाँ पर होता है, लीफ बेस के पास होता है, ठीक है। अ, आपकी स्टेम के पेटियोल और, अ, लीफ के पेटियोल और स्टेम के बीच में जो जगह होती है it is called as axil. अरे भैया ये है एक्साइल, ये लीफ है ना, this is the axile, और यहाँ पर होती है एक्सिलरी बड, ठीक है। और लीफ बेस क्या होता है, this is the leaf base जहां से पेटियोल जुड़ा हुआ होता है। पेटियोल क्या होता है, लीफ की डंडी, ठीक है। आगे बढ़ जाए हम लोग, ये क्या है अब आप बात, बात करते हैं। नाउ यहाँ पर स्टिप्यूल के बारे में बताया जा रहा है कि two lateral small leaf like structure is called as stipule, ठीक है। ये कहानी क्लियर हो गई सबको। In monocotyledons the leaf blades expand into a sheath covering stem partially और wholly. In some leguminous plant the leaf Base may be swollen which is called as pulvinus, ठीक है। तो सोलन, अ, शीथ किस में होता है? मेज में, पर, अ, पल्वाइनस किस में बनता है? लेग्यूमिनस प्लांट में, ठीक है। मतलब लीफ बेस के मॉडिफिकेशन है ये कि लीफ बेस शीथ भी बना सकता है और सूज भी सकता है। जहां पर वह सूजता है तो ये किस में ऐसा मॉडिफिकेशन आपको देखने के लिए मिल सकता है? लेग्यूमिनस प्लांट में, ठीक है। और पेटियोल जो है, what is the role of petiole, क्या है इस डंडी का काम? What is the role of this डंडी? इस डंडी का काम क्या है जिसे आप पेटियोल कहते हैं? कितनी भी हवा चल रही हो, कितनी भी हवा चल रही हो, पत्ती कभी भी आसानी से टूटकर गिरती नहीं है, बिकॉज पेटियोल जो होता है वो एक तो लाइट, अ, हवा में उसे फ्लटर करने में, हवा में इधर उधर हिलने डुलने में मदद करता है। तो बहुत बार ऐसा होता है कि हवा चलती है तो पूरा पूरा स्टेम गिर जाता है, पर लीफ नहीं गिरती। कारण ये है कि leaf is attached by the stem, uh, leaf is attached with the stem by the help of petiole which provide the strength and flexibility to the leaf, ठीक है। So petiole help to hold the blade to the light. Even petiole जो है लाइट में उसको अच्छी तरीके से होल्ड करके रखता है ताकि उसको प्रॉपरली लाइट मिल सके और वो फोटोसिंथेसिस कर सके, ठीक है। And petiole is a long thin flexible structure, allow, allow, ठीक है, uh, the leaf blade मतलब lamina to flutter in the wind, thereby cooling the leaf, bringing the fresh air to the leaf surface. Petiole की वजह से ही जो लीफ होती है उस पर हवा चलती रहती है, ठंडी हवा उसे मिलती रहती है और ठंडक बनी रहती है, ठीक है। नाउ लीफ ब्लेड क्या होता है ये हमने पढ़ा। लीफ ब्लेड अगर आपको याद होगा, ये है leaf blade, lamina is called as leaf blade, ठीक है। देखते हैं, ये हो गया। नाउ द लेमिना और leaf blade is a green expanded part of the leaf with vein and veinlets, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि क्या है आपका दैट, uh, क्या कहते हैं लेमिना, ठीक, तो दिस इज द लेमिना, ठीक है। अब लेमिना के सेंटर पर जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई देता है this is called as midrib. ये इसका नाम क्या रखा था हम लोगों ने? इसका नाम हम लोगों ने मेरे प्यारे बच्चों रखा था मिडरिब, ठीक है। हमने इसका नाम क्या रखा था? मिडरिब। और इस मिडरिब से बहुत सारे वेन्स निकलते हैं और इससे बहुत सारी छोटी-छोटी और वीनलेट्स भी निकल सकती हैं, ठीक है। नाउ क्वेश्चन इज कि what is the midrib, what is the veins, what is the veinlet, और ये है आपका लीफ ब्लेड या लेमिना, ठीक है। लीफ ब्लेड को ही हम लेमिना कहते हैं। दूसरी बात आपको जो समझनी वो ध्यान से देखिए कि मिडरिब, वेन या veinlet is nothing, it is just, uh, tissue made up of, uh, xylem and phloem. क्योंकि चाहे पत्ती हो, चाहे स्टेम हो, चाहे रूट हो, everyone need food and water, ठीक है। तो वाटर के ट्रांसपोर्टेशन के लिए what we have, we have xylem, ठीक है। एंड फूड के ट्रांसपोर्टेशन के लिए what we have, we have phloem. So phloem का मान लीजिए कई पत्ती कम खाना बना रही है तो उनको खाना कैसे मिलेगा? By the help of these veins. पत्ती को रूट से पानी, अ, पत्ती को रूट से पानी कैसे मिलेगा? By the help of these midrib and veins, ठीक है।
नाउ ये वेन्स का और क्या काम करता है, ये वेन को, ये वेन्स जो होती हैं ये एक्चुअली एक शेप देने का काम करती हैं। मतलब जैसे हमारे बॉडी में बोन्स होती हैं जो हमारी बॉडी को क्या देती हैं, शेप देती हैं, वैसे ही लीव्स में होते हैं, जैसे हमारे बॉडी में बोन्स होती है वैसे इनके लीफ में होती वेन्स जो उन्हें एक प्रॉपर प्रोमिनेंट शेप देने का काम करती हैं। It veins provide rigidity to the leaf blade, it act as a channel for the transportation of water and mineral. तो आपको पता है कि इन्हीं वेन्स के माध्यम से हम पत्तियों को खाना पानी पहुंचा सकते हैं and food material. The shape, margin and apex surface are extent of the अच्छा, व्हाट इज दिस? अब देखिए, ये जो लीफ ब्लेड का ये वाला जो हिस्सा होता है, this is called as apex, ठीक है, and this is called as margin. ये हो गया मार्जिन। अब मार्जिन स्मूथ भी हो सकती है और मार्जिन ऐसे भी हो सकती, कटी फटी भी हो सकती है, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि हम किस लीफ के बारे में बात कर सक कर रहे हैं। तो यहाँ लिखा है shape, margin, apex, surface, extent of incision of lamina varies in different leaves, अलग अलग होता है, ठीक है। नाउ अब हम बात कर रहे हैं, जैसे कि अगर आप बात करें, यहाँ पर एक डायग्राम लगा हुआ है, सो uh, ये तो वेनेशन का डायग्राम है जो अभी मैं आपको बताने वाली हूँ। ओके, ये वही डायग्राम है, आ जाइए देखिए। <clears throat> अब हम बात करते हैं वेनेशन की, ठीक है। Now next thing is the venation. क्या है आपके NCERT बोलती है, आ, हर लीफ में एक ही प्रकार के वेन्स नहीं होते, ठीक है। आ, जैसे कि मैमल्स में ही हड्डियां एक ही प्रकार की नहीं होती, ह्यूमन बीइंग में हड्डियां एक ही प्रकार की होती हैं, पर हर मैमल में एक ही प्रकार की हड्डियां नहीं होती। Human being is a mammal. वैसे ही हर प्रकार के प्लांट में वेनेशन भी एक जैसा हो ये जरूरी नहीं है। Now what is the venation, सबसे पहले हमको ये जानना जरूरी है। Venation is the arrangement of vein and veinlets into the leaf. पर हर लीफ में वेन्स और वीनलेट का अरेंजमेंट एक जैसा हो बच्चों, ये बिल्कुल भी आवश्यक नहीं है। So arrangement of veins and the veinlets into the leaf is called as venation, ठीक है। कई बार जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल भी बताया था बड़ी बहू और छोटी बहू। अब अगर बड़ी बहू घर पे होगी तो भैया पैर तो जमा के रखेगी ही, तो बड़ी बहू जहां पर होती है वहां पर उसके पैर जमे हुए होते हैं, वो अपना जाल बिछा के रखती है। अब आपके में बड़ी बहू कौन है, डाइकॉट की मोनोकॉट? आप सीधे सीधे बोलोगे कि बड़ी बहू जिस जो ज्यादा पैर जमा के बैठती है वो है डाइकॉट। तो डाइकॉट जो भी डाइकॉट वाले जितने भी प्लांट होंगे उनकी लीफ में जाल फैलाने वाला वेनेशन होगा, which is called as reticulate venation. Reticulate venation में मिड रिफ से बहुत सारे छोटे छोटे पतले पतले फाइन वीनलेट्स मिलते हैं जो कि पूरा एक जाल जैसा बना लेते हैं, ठीक है। तो लिखा हुआ है when the veinlet form a network the venation is termed as reticulate. Reticulate का मतलब होता है वेनेशन जो कि जाल वाला हो। When the veins run parallel to each other, कई बार ऐसा होता है कि वेन्स जो होती हैं वो पैरेलल रन करती हैं, ठीक है, या तो ऐसे ऐसे रन करे या तो ऐसे ऐसे रन करें। तो कई बार वेन्स जो होती है वो पैरेलल रन करती हैं और इसे हम पैरेलल वेनेशन कहते हैं। Reticulate venation is the characteristics of dicot and parallel venation is the characteristics of monocot. Leaves of dicot plant generally possess reticulate venation while parallel venation is characteristics of monocotyledon. तो बड़ी बहू डाइकॉट जिसमें जो जाल फैलाती है, बड़ी बहू जाल फैलाए तो बड़ी बहू है डाइकॉट जिसमें रेटिकुलेट जाल वाला वेनेशन होता है। छोटी बहू सीधे सीधे परिवार के साथ चले, पैरेलल वेनेशन, ठीक है ना। अब जिस प्रकार से वेनेशन एक जैसा नहीं हो सकता, वैसे ही हर पौधों की पत्तियां भी एक जैसी नहीं हो सकती। समझ में आई बात? जिस प्रकार से वेनेशन एक जैसा नहीं हो सकता, वैसे ही पौधों की पत्तियां भी एक जैसी नहीं हो सकती हैं। So basically we have two types of leaf, one is simple leaf, second is compound leaf. Simple leaf वो लीफ होती है बच्चों, जैसे कि अगर आप देखें, ओके, ये तो पूरा कंपाउंड लीफ ही है, 5.9 होगा। देखो ये है, ये सिंपल लीफ है, जैसे कि ये एक लीफ है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए, मैं आपको यहीं पे बताती हूँ, देखो ये एक सिंपल लीफ है, यहाँ पर एक ही लीफ जुड़ी हुई है, this is a simple leaf, done, this is called as simple leaf. देखो सिंपल लीफ जो होती है इसमें किसी भी प्रकार का इंटायर कोई भी इंसिशन नहीं, कोई कट नहीं दिखाई दे रहा है आपको, सिंपल प्लेन लीफ दिखाई दे रही है, ठीक है। आ, ये सारे तो कंपाउंड लीफ है, वो कैसे है वो मैं अभी आपको बताती हूँ। देखिए कैसे है। सिंपल लीफ जो होता है जिसमें लेमिना एंटायर मार्जिन का हो, एंटायर पूरा पूरा हो, ठीक है, कोई बीच में कट फट नहीं हो। और आ, मैंने आपको यहाँ पर ये भी चीज़ बताई थी, मैं आपको यहाँ पर सिखाती हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास लेमिना जो है, ध्यान से देखिए, अगर आपके पास, व्हाट इज दिस, अगर आपके पास लेमिना इंटायर मार्जिन का हो ऐसा, this is a simple leaf, ये मिडरिब है आपकी, ठीक है, this is the midrib, okay. फिर मैंने आपको क्या सिखाया था बच्चों, फिर मैंने आपको सिखाया था कि लेमिना जो है वो कट वाला हो सकता है, पर कट उसके मिडरिब को नहीं छूना चाहिए। तो ये दोनों क्या है, सिंपल लीफ है। ये दोनों क्या है बच्चों, सिंपल लीफ, ठीक है। यही यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि a leaf is said to be simple when lamina is entire और when incised, अगर वो कटा हुआ भी है तो वो मिडरिब को नहीं टच होना चाहिए, ठीक है। और अगर वो मिडरिब को टच हो गया है, ठीक है, कैसे टच हो गया है वो ध्यान से देखिए। अगर मान लीजिए कि ये मैंने बनाया मिडरिब, एक यहाँ से आए मिडरिब टच हो गया, फिर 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 मिडरिब टच हो गया। तो भैया ऐसा है कि अब ये सिंपल लीफ नहीं है, ये कौन सी लीफ है? कंपाउंड लीफ है। क्या है ये? कंपाउंड लीफ है। अब मैडम हमें सारी एक ये हमारी लीफ जैसे दिख रही है, पर क्या है ये सारी लीफ है? तो आप समझो ये पूरी वन लीफ है, ध्यान से समझे, ये पूरी वन लीफ है और ये पूरी वन लीफ है, this is one leaf from here to here, ये पूरी वन लीफ है। मैडम हमें तो लगता था कि ये एक एक पत्तियां हैं, तो नहीं, ये सारी क्या है, एक लीफलेट है और बहुत सारे लीफलेट का समूह, ग्रुप इज कॉल्ड लीफ। और यहाँ पर अब इसे जो मिडरिब थी, मिडरिब जिसमें सबसे ज़्यादा मोटी जाइलम फ्लोएम होती हैं जो ट्रांसपोर्टेशन करने का काम करती हैं, अब कंपाउंड लीफ में इसे हम मिडरिब की जगह रैकिस कहते हैं। सो, जो लीफलेट का group is called as leaf, तो ये लीफलेट है जिनका ग्रुप आप लीफ कहलाते हैं। कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि हर लीफ के यहाँ पर होती है क्या, एक्सिलरी बड, और लीफ का कैरेक्टरिस्टिक है कि उसके अंत पे एक्सिलरी बड होना चाहिए। यहाँ पर किसी भी, अगर आपको लगता है कि ये लीफ है तो किसी भी लीफ के अंत पे एक्सिलरी बड नहीं है। एक्सिलरी बड कहाँ पर है? एक्सिलरी बड यहाँ पर है। अगर एक्सिलरी बड यहाँ पर है बच्चों, तो ये याद रखना कि ये पूरी एक लीफ है और लीफ के मार्जिन इंसिशन से कटने से ही सारे लीफलेट बने हैं। तो एक्सिलरी बड यहाँ पर है तो हम इसको पूरी लीफ मानेंगे। अगर हम चाहते कि इसको माने तो यहाँ पर एक्सिलरी बड होने चाहिए, जो कि नहीं है। So due to the presence of axillary bud at the axil of leaf, that is why we consider this leaf as a one leaf, not a uh, each leaflet called as leaf. ठीक है, ये याद रखना है कि क्योंकि एक्सिलरी बड यहाँ पर है इसलिए हम इस पूरे को लीफ कंसिडर करते हैं। अगर यहाँ यहाँ पर होती, यहाँ यहाँ पर होती एक्सिलरी बड, तो हम इसे इंडिविजुअल लीफ कंसिडर कर सकते थे। जैसे कि मान लो कि ये लीफ है ना, अब एक एक्सिलरी बड यहाँ पर है तो ये एक लीफ हो गई, एक एक्सिलरी बड यहाँ पे है तो ये एक लीफ हो गई, एक एक्सिलरी बड यहाँ पर है तो ये एक लीफ हो गई। पर भैया ऐसा है कि ये कोई एक एक लीफ नहीं कहलाएगी, क्योंकि इनका जो अल्टीमेटली एक्सिलरी बड है, ध्यान समझो, इनका जो एक्सिलरी बड है वो यहाँ पर है, तो ये पूरी एक लीफ है, क्योंकि मार्जिन कट गया है इसलिए हम इसे कंपाउंड लीफ कहते हैं। ठीक है, चलो, सो क्या लिखा हमने, when the midrib is breaking into the number of leaflet, ठीक है, The leaf is called as compound. The bud is present at the axil of petiole in both simple and compound. Simple and compound दोनों में लीफ जो एक्सिलरी बड होती है वो एक्सिल पर ही प्रेजेंट होती है, ठीक है, but not in the axil of leaflet, ना कि लीफ लीफलेट के एक्सिल पे, कहाँ पर, लीफ अंत पे, जहां पर ये जो पेटियोल है, जहां पर वो स्टेम से जुड़ा रहता है, ये यहाँ पर, दिस इज द लीफ, यहाँ पर बड प्रेजेंट होता है, ठीक है। The compound leaf may be of two type. Compound leaf दो प्रकार की हो सकती है, पिन्नेट और पामेट, ठीक है। पिन्नेट का मतलब क्या है? पिन्नेट का मतलब बिल्कुल सिंपल है, जिसमें लीफलेट रैकिस से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो क्या लिख रहा है, in a pinnately compound leaf a number of leaflet are present into the common rib, common axis, this is called as rachis. तो सिंपल में जिसे हम मिडरिब कह रहे थे, कंपाउंड में हम उसे रैकिस कहेंगे, which represent the midrib of leaf और एज इन नीम। नीम का एग्जाम्पल है, याद रखना, नीम की पत्तियां, तो ऐसी नीम की पत्तियां जुड़ी रहती हैं रैकिस से, ठीक है। नेक्स्ट होता है palmately compound. Next is what? Palmately compound. अगर मैं पामेटली कंपाउंड का एग्जाम्पल देखूं तो यहाँ पर आप क्या देखो, पामेटली कंपाउंड का सिल्क कॉटन एग्जाम्पल है। यहाँ पर एक आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, जिससे बहुत सारे लीफलेट जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पामेटली कंपाउंड दिख रहा है ना, पामेटली कंपाउंड पांच आर्म्स दिख रहे हैं, पर पामेटली कंपाउंड में जरूरी नहीं कि पांच पत्तियां हो, बहुत सारी और भी हो सकती है। Palmately compound when the leaflet attach to the common point, जो कि मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पर लीफलेट एक कॉमन पॉइंट से अटैच होते हैं, ठीक है। Okay, example is, example is silk cotton, ठीक है। और टिप ऑफ पेटियोल, देखो ये स्टेम है, ठीक है, ये पेटियोल है, ये पेटियोल का टिप है, टिप से जुड़े रहते हैं सारे लीफलेट, ठीक है। आ जाइए अब बात करते हैं हम लोग फैलोटेक्सी की, ठीक है। Venation is the arrangement of leaf, ठीक है। Phyllotaxy is the arrangement of leaf, ठीक है, ध्यान सम-, ध्यान समझो। Uh, venation is the arrangement of vein into the leaf. Phyllotaxy is what? Phyllotaxy is the arrangement of leaf into the, into the, uh, axis, ठीक है। तो फैलोटेक्सी का मतलब हमने क्या सीखा कि आपकी पैटर्न ऑफ अरेंजमेंट कैसा है लीफ का इनटू द ब्रांच और स्टेम, ठीक है। तो अगर आप, अ, ब्रांच से अगर आपकी लीफ जुड़ी हुई है तो कैसे जुड़ी हुई है, अगर आपकी, अ, लीफ स्टेम से जुड़ी हुई है डायरेक्टली तो कैसे जुड़ी हुई है, उसका अरेंजमेंट कहलाता है फैलोटेक्सी, ठीक है। टैक्सी का मतलब अरेंजमेंट और फैलो का मतलब लीफ, ठीक है। ये दो प्रकार की हो सकती है, ऑल्ट, तीन प्रकार की, ऑल्टरनेट, ऑपोजिट और रोल्ड, ठीक है। ऑल्टरनेट, ऑपोजिट और रोल्ड का मैंने एग्जाम्पल आपको क्या बताया था, ऑल्टरनेट का तो मैंने एग्जाम्पल बताया था कि इसमें क्या होता है, ऑल्टरनेटिवली चाइना के लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, अल्टरनेटिवली चाइना के लोग बैठे हुए हैं इस तरीके से और वो धूप सेक रहे हैं, ये एग्जाम्पल बताया था ना मैंने। ऑल्टरनेटिवली चाइना के लोग बैठे हुए हैं और वो धूप सेक रहे हैं और सरसों का तेल लगा रहे हैं। तो सन मतलब सनफ्लावर, चाइना मतलब चाइना के लोग, चाइना रोज, और मस्टर्ड तेल लगा रहे हैं मतलब मस्टर्ड। तो ऑल्टरनेट में जो लीफ होती हैं वो ऑल्टरनेटिवली इस तरीके से अरेंज रहती हैं और इसका एग्जाम्पल है सनफ्लावर, मस्टर्ड और चाइना रोज, ठीक है। समझ में आई बात, कोई दिक्कत? बोलो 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 बोलो, ठीक है। अब, अ, मैंने आपको क्या बताया था, ठीक है, ये देखो, <clears throat> अब देखिए ऑल्टरनेट में क्या मैंने क्या बताया था, the type of phyllotaxy, the simple single leaf arises at each node. एक नोड से एक ही लीफ अराइज होती है इन द ऑल्टरनेट मैनर। इसका एग्जाम्पल क्या है, चाइना रोज, मस्टर्ड, सनफ्लावर, ठीक है। ऑपोजिट में हमने क्या सीखा, ऑपोजिट में हमने सीखा कागा एग्जाम्पल होता है इसका, कैलोट्रोपिस और गुआवा, ठीक है, कागू बोल सकते हैं इसको, ओके। ऑपोजिट का एग्जाम्पल है लीफ में जो लीफ जो होती हैं वो बिल्कुल ऐसे इस तरीके से ऑपोजिटली अरेंज होती हैं, it is like that only, ठीक है। इस तरीके से लीफ अरेंज होती है ऑपोजिट मैनर में, ठीक है। इसका एग्जाम्पल हमने क्या पढ़ा है, कैलोट्रोपिस एंड गुआवा, ठीक है। उसके बाद रो वर्ल्ड, वर्ल्ड का मतलब क्या होता है कि आपकी जो लीफ है ना वो ऐसे इसका एल्स्टोनिया एग्जाम्पल है इसका, इसमें लीफ जो है ना वो इस तरीके से स्टेम के ऊपर तक ऐसे अरेंज रहती है, it is like that only, है ना। ये देखो एल्स्टोनिया कैसे लीफ अरेंज है, दिख रही है आपको, यहाँ पर स्टेम के चारों तरफ से यहाँ से सारी लीव्स अरेंज होती हैं। So more than two leaves arise at a node, ठीक है। तो नॉर्मली एक नोड से एक ही लीफ अराइज होती है, पर इसी नोड से ये भी अराइज हो जाए, इसी नोड से ये अराइज हो जाए, इसी नोड से ये अराइज हो जाए, इसी नोड से ये अराइज हो जाए, तो हमें ऐसा लगता है कि पूरा रोल बन गया अल्स्टोनिया। तो इसका एग्जाम्पल है। तो गो घुमा घुमा के पत्थर मारना है आपको, चारों तरफ पहले घुमा लो, तो वर्ल्ड का मतलब चारों तरफ, एल्स्टोनिया मतलब स्टोन, तो घुमा के पत्थर मारो, इसका एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था। तो कितने प्रकार के अरेंजमेंट हो गए, opposite example is Calotropis guava, ठीक है, alternate example is China rose, mustard and sunflower, and whorled का example is the Alstonia. Now अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है लीफ की, that is the modification of बच्चों, मॉडिफिकेशन uh, से भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। नाउ माय क्वेश्चन इज कि मॉडिफिकेशन क्या होता है। नॉर्मली हमें पता है कि लीफ का काम इज द फोटोसिंथेसिस, पर अगर लीफ फोटोसिंथेसिस के अलावा कोई और काम करने लगे, पगला जाए, उसका दिमाग खराब हो जाए, और अगर वो फोटोसिंथेसिस के अलावा कुछ और करने लगे, then this is called as modification of leaf. अगर ऐसे ही काम स्टेम में हो तो मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम, ऐसा ही काम रूट में हो तो मॉडिफिकेशन ऑफ रूट। रूट और स्टेम के बारे में हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। तो मॉडिफिकेशन में सबसे पहली चीज जो होती है वो क्या होती है, वो आप ध्यान से देखिए। सबसे पहला जो एग्जाम्पल आपके NCERT में दिया हुआ है, that is the example of pea. Pea में क्या होती है कि जो पत्तियां होती हैं वो मॉडिफाई हो जाती है टेंड्रिल में, ठीक है। तो पत्तियां जो होती हैं वो मॉडिफाई हो जाती हैं टेंड्रिल में। टेंड्रिल क्या होता है, एक राउंड स्ट्रक्चर होता है, पत्ती is modified into the tendril, ठीक है। और अगर आपको स्टेम में याद होगा तो स्टेम में भी टेंड्रिल होता है, पर leaf tendril and stem tendril both are different thing. Stem tendril जो होता है वो एक्सिलरी बर्ड का मॉडिफिकेशन है, पर दोनों का फंक्शन सेम है। टेंड्रिल भी उन्हें ऐसे ऐसे फैलने में, दीवार से क्रीप करने में मदद करता है, जो कि कुकुरबिटेसा फैमिली का स्टेम का मॉडिफिकेशन का एग्जाम्पल क्या बताया था, खीरा, लौकी, कद्दू, ये सब कुकुरबिट फैमिली वाले होते हैं। और जो आपके स्टेम, अ, लीफ के मॉडिफिकेशन है वो पी फैमिली वाले फिबेसी, ठीक है। तो दोनों मॉडिफिकेशन से टेंड्रिल ही बनता है, बट वो वाला जो मॉडिफिकेशन था वो एक्सिलरी बर्ड का मॉडिफिकेशन था और ये जो मॉडिफिकेशन है this is the modification of leaf. तो दोनों का मॉडिफिकेशन इज अ डिफरेंट बच्चों, ठीक है। दोनों का मॉडिफिकेशन क्या है, डिफरेंट है। दोनों जो है वो एक स्टेम का है एक लीफ का है, पर दोनों का फंक्शन तो सेम है, ये सपोर्ट करने का काम करते हैं, ठीक है। सो मैंने क्या बोला आपको, they converted into, leaf is converted into the tendril, climbing in, climbing करने में मदद करते हैं, ठीक है। तो अगर आपका फंक्शन सेम हो और ओरिजिन डिफरेंट हो then this is called as बच्चों, this is called as analogous organ. तो स्टेम टेंड्रिल और लीफ टेंड्रिल ये दोनों एनालॉगस ऑर्गन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई। नाउ अब हम बात करते हैं स्पाइंस के बारे में। स्पाइन में एक बात जो मुझे बहुत कॉमन याद आती है, वहां पर भी मैंने आपको पढ़ाया था कि एक्सिलरी बर्ड टेंड्रिल के साथ साथ एक और चीज में मॉडिफाई हो सकती है in the stem, which is the, which is the thorns, ठीक है। बड़े ही तीखे थॉर्न्स होते हैं, तो मैंने आपको पढ़ाया था सिट्रस, ठीक है, जो खट्टा होता है वो नुकीला होता है, ऐसा पढ़ाया था कुछ मैंने। तो स्टेम के थॉर्न्स में मैंने आपको पढ़ाया था कि कई बार एक्सिलरी बर्ड जो होती है, जो कि ब्रांच बनाने वाली होती है, वो मॉडिफाई हो जाती है into the thorns. Example is citrus family. यहाँ पर क्या होता है कि लीफ, यहाँ पे थॉर्न्स नहीं बनते, but thorn and spine is a different thing, ठीक है। थॉर्न जो है वो एक्सिलरी बर्ड का मॉडिफिकेशन है, जबकि spines are the modification of what, it is the modification of leaf. कई बार ऐसा होता है जैसे कि एलोवेरा, जैसे कि कैक्टस, इनकी लीफ जो होती है वो मॉडिफाई हो जाती हैं into the spine to reduce the, uh, transpiration rate and for the protection, ठीक है, जिसकी वजह से, uh, जिसकी वजह से जो स्टेम होता है वो फोटोसिंथेसिस करने लगता है। तो कैक्टस एंड एलोवेरा जो है ये दोनों का एग्जाम्पल है, स्टेम का भी मॉडिफिकेशन का एग्जाम्पल है क्योंकि स्टेम जनरली फोटोसिंथेसिस करते नहीं है, पर इनका स्टेम फोटोसिंथेसिस करता है। और ये लीफ का भी मॉडिफिकेशन है क्योंकि लीफ का काम है फोटोसिंथेसिस, पर इनकी लीफ मॉडिफाई हो गई इनटू द स्पाइंस, ठीक है। तो दोनों, चाहे स्टेम के थॉर्न्स की बात करूं, चाहे लीफ के लीफ, अ, के मॉडिफिकेशन स्पाइन की बात करूं, इन दोनों का काम क्या है, प्रोटेक्शन करना। तो स्पाइन एंड थॉर्न ये भी एनालॉगस ऑर्गन है कि इन दोनों का काम है प्रोटेक्शन करना, इन दोनों का काम है हमें, अ, पौधे को सुरक्षा देना, बट ये दोनों एनालॉगस ऑर्गन है क्योंकि ओरिजिन डिफरेंट है, एक लीफ का मॉडिफिकेशन है, एक स्टेम का मॉडिफिकेशन है, ठीक है। नाउ तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, अ, जो टेंड्रिल होते हैं they are responsible for climb, climbing, example is pea family, and spine is for defence, ठीक है, example is aloe vera and कैक्टस, ठीक है। दूसरा मैंने आपको बताया स्टोरेज का, ठीक है। तो स्टोरेज में मैं आपको दो एग्जाम्पल बताई थी, बता रही हूँ। One is the onion, second is the garlic. तो ये जो पार्ट आपको दिखाई देता है दिस इज द स्टेम, पर जो ऊपर आपको दिखाई दे रहे हैं दीज आर द लीफ। तो जो भी चीज़ आप खा रहे हो in the garlic and the onion, ये क्या है, ये लीफ का स्टोरेज और मतलब this is the modify leaf जो कि स्टोरेज करने का काम करती है और इसको फिर हम गपक लेते हैं। कई बार ऐसा होता है कि पौधों की पत्तियां सारी झड़ जाती हैं, ठीक है, जैसे अकेशिया, अकेशिया कत्था, अकेशिया कटेचू जो है ये इसका एग्जाम्पल है। तो कई बार ऐसा होता है कि पौधों की सारी पत्तियां झड़ जाती हैं, तो उनका फोटोसिंथेसिस कौन करेगा? तो आपको पता है कि यहाँ पर पेटियोल होता है, तो ये जो पेटियोल होता है ना ये बहुत मोटा हो जाता है, ठीक है, और इसकी लीफ बहुत ही छोटी हो जाती है। तो जो पेटियोल होता है ये फोटोसिंथेसिस करने लगता है और ऐसे पेटियोल को हम कहते हैं फाइलोड। क्या कहते हैं? फाइलोड, जो कि फोटोसिंथेसिस करने लगता है। क्योंकि पेटियोल, अ, जो है, ध्यान समझना क्या बोल रही हूँ मैं, अ, कि, अ, लीफ जो है वो फोटोसिंथेसिस करने का काम नहीं कर रही है, जबकि कौन करने लग रहा है, पेटियोल करना शुरू कर दे रहा है, ठीक है। इन सम प्लांट जैसे Australian acacia, the leaves are small and short lived. In the, uh, the petiole in these plant expand and become green and synthesize their food. Leaf of certain insectivorous, अच्छा यहाँ पर मॉडिफिकेशन मैं आपको क्या बता रही हूँ, इंसेक्टिवोरस प्लांट का, ठीक है। कई बार बहुत सारे इंसेक्टिवोरस प्लांट ऐसे होते हैं, ठीक है, जो कि मॉडिफाई हो जाते हैं एक डिफरेंट स्ट्रक्चर में। मैंने आपको कल भी पढ़ाया था, अगर आपको याद होगा, कि इंसेक्टिवोरस प्लांट की कहानी क्या है कि ऐसा होता है कि कई बार सॉइल में नाइट्रोजन कम हो जाता है, ठीक है, तो ये पत्ते क्या करें, ये मरने थोड़ी लगेंगे। तो क्या होता है कि इनकी जो लीफ रहती है वो मॉडिफाई हो जाती है एक ऐसे घड़े जैसे स्ट्रक्चर में, इस घड़े में ढक्कन होता है, ठीक है, this is called as pitcher, ठीक है। इस पिचर के अंदर होता है बहुत सारा स्टिकी सब्सटेंस, ठीक है, ये हो गया पिचर। पिचर के अंदर होता है बहुत सारा स्टिकी सब्सटेंस, ठीक है। अब क्या होता है कि जैसे ही, जैसे ही मेरे बच्चों इंसेक्ट आता है, इंसेक्ट इसके अंदर घुस जाता है और इंसेक्ट जो है लालच में घुस जाएगा और ये ढक्कन तुरंत बंद हो जाता है और इसके अंदर बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जो कि इंसेक्ट को डाइजेस्ट कर देते हैं और डाइजेस्ट करने के बाद इसका सारा माल एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ए, इसका एग्जाम्पल क्या है, नेपेंथिस पिचर प्लांट भी कहते हैं। और इसका एक और एग्जाम्पल है वीनस फ्लाई ट्रैप। इसमें ऐसा ऐसा होता है, ऐसे खुलता है, घुस जाता है, फिर बंद हो जाता है, खुलता है, खुलता है, बंद हो जाता है, ठीक है। सो मॉडिफिकेशन में हम लोगों ने पढ़ा क्या क्या है बच्चों। मॉडिफिकेशन में हम लोगों ने पढ़े स्पाइन्स, टेंड्रिल और स्टोरेज और किलर प्लांट्स, ठीक है। So I think we are done with the this uh, leaf NCERT part. So आज हमने पढ़ा द NCERT बूटी of the leaf. I hope कि लास्ट का लेक्चर भी आपको बिल्कुल सिमिलर ही लग रहा होगा। अब आप मुझे कमेंट करके बताना कि आगे भी आप ये NCERT बूटी चाहते हैं या नहीं। आपको ये समझ में आया होगा, मैं ये उम्मीद कर रही हूँ। अगर कुछ समझ में ना आए please let me know. See you in the next lecture. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much, bye bye.